नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ शरीर के अनचाहे बालों को हमेशा हमेशा के लिए निकालने के कुछ आसान घरेलू रामबाण उपाय। दोस्तों, चेहरे पर या शरीर के किसी भी हिस्से पर अनचाहे बाल हो तो वह हमारे चेहरे की सुंदरता को खत्म कर देते हैं। सुंदर और खूबसूरत चेहरा तो सभी को पसंद है। मर्दों के लिए चेहरे पर बाल होना आम बात है, इससे उनकी खूबसूरती पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन महिलाओं के चेहरे पर बाल आफत की तरह होते हैं, इसलिए महिलाएं इनसे पीछे छुड़ाने के लिए कोशिश करती हैं और ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करती हैं, जो कुछ दिनों के लिए तो उनकी समस्या को दूर कर देते हैं, लेकिन फिर से वही समस्या बहुत ज़्यादा बड़ी बनकर सामने आती है। ऐसे में वह अपना समय और पैसा दोनों खत्म कर देती हैं। कभी-कभी तो इन ब्यूटी प्रोडक्ट से चेहरे को नुकसान भी होता है। इसलिए यदि आप अनचाहे बालों से परेशान हैं तो आप हमारे द्वारा बताए गए नुस्खों को अपनाकर अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे अच्छी बात, इनसे न सिर्फ अनचाहे बाल खत्म होते हैं बल्कि चेहरे की सुंदरता भी बढ़ती है और इनका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता है। कुछ ऐसे भी नुस्खे हैं जिनसे आप हमेशा के लिए अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं। तो जानते हैं दोस्तों क्या ये नुस्खा। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर एक टमाटर लेना है और आपको दोस्तों टमाटर को बीच में से आधा काट लेना है। इस तरीके से लेकर दोस्तों अब आपको आधे टमाटर को कद्दूकस करना होगा। तो इसके लिए आपको एक खाली प्लेट चाहिए और इसे जो है आपको कद्दूकस करना है। इस तरीके से दोस्तों कद्दूकस करने के बाद में आपको इसे खाली कटोरी में निकाल लेना है। अब, अब दोस्तों आपको क्या करना है, इस टमाटर के पल्प में आपको थोड़ी सी इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना होगा। दोस्तों हल्दी पाउडर हमारे अनचाहे बालों को हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये हमारे अनचाहे बालों को जड़ से कमज़ोर करता है। इससे हमारे अनचाहे बाल काफ़ी आसानी से झड़े जाते हैं। तो आपको सिर्फ इतनी सी मात्रा में हल्दी पाउडर इसमें ऐड करना होगा। ध्यान से देखिए दोस्तों, सिर्फ इतनी सी मात्रा में हल्दी पाउडर लेकर दोस्तों अगली चीज़ जो आपको इसमें लेनी है वो है दोस्तों सफ़ेद नमक। अब दोस्तों आपको यहाँ पर लेना होगा सफ़ेद नमक। आपको जो है हल्दी के बराबर इसमें सफ़ेद नमक ऐड करना है। दोस्तों सफ़ेद नमक भी हमारे अनचाहे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा असरदार है। इससे क्या होता है कि हमारे अनचाहे बाल जड़ में से काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं, साथ ही साथ काफ़ी कड़क भी हो जाते हैं, जिससे हमारे अनचाहे बाल बिना तकलीफ के, बिना दर्द के आसानी के साथ में झड़े जाते हैं। अब दोस्तों आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
दोस्तों आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि पेस्ट आपका अच्छे से बन के रेडी हो जाए, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो इसी तरीके से आपको इसे मिक्स करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है, बहुत ही अच्छा पेस्ट बन के हमारा तैयार है ये। अब दोस्तों इस पेस्ट को लगाने का तरीका वो ये है, आप जो है सबसे पहले अपने अनचाहे बालों के ऊपर नारियल का तेल लगाकर मालिश करें। इस तरीके से दोस्तों नारियल का तेल ले लें और अपने अनचाहे बालों के ऊपर इसकी जो मालिश करनी है। जैसे कि दोस्तों मुझे अपने इस जगह से अनचाहे बाल हटाने हैं तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा नारियल का तेल लूँगा और इसकी जो है दो मिनट तक मालिश करूँगा। दो मिनट तक दोस्तों मालिश करने के बाद में अब आपको ये पेस्ट लेना है और इस पेस्ट को जो है अपने अनचाहे बालों के ऊपर इस तरीके से लगा लेना है। इस तरीके से दोस्तों लगाकर आपको इसे आधे घंटे तक के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। आधे घंटे बाद आपको इसे उंगलियों से इस तरीके से रगड़ते हुए छुड़ाना है। दोस्तों ये आपका पेस्ट बिल्कुल सूख जाएगा आधे घंटे के अंदर, तो आपको इसे जो है इसी तरीके से स्क्रब करते हुए छुड़ाना है। इससे ये आपके अनचाहे बालों की जड़ों को कमजोर करेगा, जिससे आपके अनचाहे बाल काफ़ी आसानी से झड़ने लगेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए फिर लाऊंगा कुछ ऐसा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।